अब जानते हैं बुद्ध के बारे में और बुद्ध की बीमारियों के बारे में दिखिए बुद्ध जो है ये भी शरीर की रोग प्रतिरोधक शमता पर असर डालता है हाना कि जादा तर जो इम्म्यूनिटी है वो मंगल के पास है लेकिन बुद्ध का भी बड़ा प्रभाव होता है जो आपके sensory organs हैं जो आपकी ज्यानेंद्रिया हैं उनके पीछे बुद्ध की बड़ी भुमिका होती है और बुद्ध की वज़ा से जो infection वाली बीमारिया होती हैं उनके होने की समभावना जादा होती है त्वचा, कान, नाक, गला ये सब जो पार्ट हैं ये बुद्ध से संबंद रखते हैं कान, नाक, गला, जीब और त्वचा ये जो सिंसरी आरगंस हैं ज्यानेंद्रियां हैं इनके पीछे मंगल की भूमिका होती है और इनके पीछे जादा तर जो भूमिका होती है वो होती है बुद्ध की इसलिए अगर आपको कान ना गले की समस्या जादा होती है जल्दी होती है या कान ना गले की बीमारियों से परेशान है तो आप पक्की तोर पे समझिये कि आपके पीछे बुद्ध की भूमी का जरूर है और त्वचा के जो रोग होते हैं, इसकिन की जो प्रॉबलम होती है या इसकिन की जो एलर्जी होती है, उसके पीछे भी बुद्ध की भूमी का जादा होती है इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तर एल्टर तर नो यॉर फेट क्या करना चाहिए भोजन में सलाद और हरी सब्जियों का प्रियोग करिये अगर आप अपने बुद्ध को बेहतर करना चाहते हैं तो भोजन में सलाद का प्रियोग करिये और हरी सब्जियों का प्रियोग करिये इससे आपको लाब होगा कुछ देर सुबा के समय उगते हुए सूर्य की रोशनी में बैठिये अगर आप सुबा के समय कुछ देर उगते हुए सूर्य की रोशनी में बैठते हैं तो आपके शरीर को शक्ती मिलेगी प्राता काल खाली पेट तुलसी के पत्तों का सेवन करियेगा सुबा के समय खाली पेट दो पत्ते तुलसी के ये आपको ग्रहन करना है इससे आपको लाब होगा और नियमित रूप से गायत्री मंत्र का जब करिये जादा नहीं कर सकते तो कम से कम 27 बार सुबह और 27 बार शाम को अगर आप गायत्री मंत्र का जब करें तो इससे आपको लाब होगा अगर आपको बार बार इन्फेक्शन हो रहा है बार बार सर्दी जुखाम की समस्या परेशान कर रही है या त्वचा की एलर्जी की प्राबलम से परेशान है तो ये आप समझ जाईए कि इसके पीछे बुद्ध है और बुद्ध के लिए जो उपाए आपको बताए हैं वो उपाए करने से निश्चित रूप से आपको लाब होगा